Hello friends, welcome to study news. तो global manufacturing risk index 2020 जारी हो गया है। ये global manufacturing risk index है। एक होता है वर्ल्ड मैन्युफैक्चरिंग इंडेक्स, जिसे वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम जारी करता है। उसमें भारत का तीसवां स्थान था और फर्स्ट रैंक पर जापान था। ये इंडेक्स cushman and wakefield जारी करते हैं। ये एक प्रॉपर्टी कंसल्टेंट कंपनी है। इस इंडेक्स में 48 देशों को स्थान दिया गया है। तो जानेंगे इस इंडेक्स के बारे में, कुशमैन एंड वेकफील्ड के बारे में और भारत को जो इसमें रैंक मिली है इसके बारे में। सो लेट्स स्टार्ट. तो कुशमैन और वेकफील्ड द्वारा global manufacturing risk index हर साल जारी होते हैं। ये एक प्रॉपर्टी कंसल्टेंट कंपनी है। इनके ऑफिस बहुत से देशों में हैं, जिसमें यूएस, यूके, India और भी वेरियस कंट्रीज़ में इनके ऑफिसेज हैं। ये कंपनी 100 साल से भी पुरानी कंपनी है, जो एक international real estate service firm है। ये फर्म कंपनियों को सहायता प्रदान करती है और उन्हें अलग-अलग देशों में ज़मीनों के बारे में और कंपनी स्थापित करने पर होने वाले खर्चों के बारे में और वहाँ पर कंपनी इस्टेब्लिशमेंट में होने वाले रिस्क के बारे में अवेयर करती है और ऋण भी प्रदान करती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये आर्टिकल है द इकोनॉमिक टाइम्स का। इसमें लिखा है, India ranks third in global manufacturing locations among 48 countries. इसका मतलब यह है कि ग्लोबली मैन्युफैक्चरिंग लोकेशंस में 48 देशों में भारत का तीसरा स्थान है। इसमें China की फर्स्ट रैंक है और यूएसए की सेकंड रैंक है। 2019 के रिपोर्ट की बात करें तो पहले से भारत की रैंक अच्छी हुई है। 2019 में China और भारत में स्थान तो सस्ते मिल जाते हैं, टेक्नोलॉजी भी मुहैया हो जाती है, लेकिन skilled labour की कमी होती है। यही कारण था कि 2019 में भी भारत की रैंक अच्छी नहीं थी। अगर किसी देश में कंपनी स्थापित करने की बात होती है तो कंपनियां उस देश में ये पांच चीज़ें देखती हैं, जिसमें टैलेंट टॉप प्रायोरिटी रहती है। इसके बाद एडवांस टेक्नोलॉजी, फिर इकोसिस्टम पार्टनरशिप्स, बैलेंस्ड अप्रोच और cultivating smart strategic public private partnerships. इन सभी के आधार पर ही कोई कंपनी रिस्क लेती है किसी दूसरे देश में अपनी कंपनी की एक यूनिट स्थापित करने में।
अगर 2020 global manufacturing risk index की बात की जाए तो इसमें कंपनी बाउंस बैक एबिलिटी देखती है, जिसका मतलब होता है उन्हें अपने प्रोजेक्ट स्थापित करने के लिए एक बेस्ट लोकेशन मिले और अपने बिजनेस में उन्हें एक अच्छा रिटर्न भी प्राप्त हो। दूसरा है कंडीशंस। इसमें बिजनेस एनवायरनमेंट होना चाहिए, टैलेंट एक मेन स्किल है जिसकी एक छोटे से छोटी कंपनी को भी ज़रूरत होती है। फिर बारी आती है कॉस्ट की। किसी देश में business operating cost, labour cost और इलेक्ट्रिसिटी और रियल इस्टेट के कॉस्ट शामिल होते हैं। फिर किसी कंपनी को इस्टेब्लिश करने की रिस्क कि उस देश की पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली और एनवायरमेंटली रिस्क परसेंटेज कितना होगा। इन सभी में भारत की बात की जाए तो भारत का स्थान देख लेते हैं कुशमैन एंड वेकफील्ड मैगज़ीन में, जहाँ पे ये bounce back ability top global manufacturing destination में यहाँ पर आप देख सकते हैं टॉप टॉप क्वार्टाइल कंट्रीज़ में ऑस्ट्रेलिया है, जापान है, फ्रांस है, साउथ कोरिया है, स्विट्ज़रलैंड है। फिर सेकंड क्वार्टाइल में डेनमार्क है, कनाडा है, लिथुआनिया है। फिर यहाँ थर्ड क्वार्टाइल में India है। India के साथ सिंगापुर है, स्पेन है, पोलैंड है। इसके बाद हम यहाँ पर बेस लाइन की बात करते हैं। ये है बेस लाइन। बेस लाइन ये बताता है कि किसी दूसरे देश में उस कंपनी को इक्वल इम्पोर्टेंस मिले ऑपरेटिंग करने के लिए। तो इसमें टॉप क्वार्टाइल में China है, कनाडा है और India है, चेक रिपब्लिक भी है। सेकंड क्वार्टाइल में वियतनाम है, रोमानिया है। थर्ड क्वार्टाइल में पेरू है, ब्राज़ील है, फिनलैंड है। कॉस्ट की बात करें तो कॉस्ट में, सस्ते कॉस्ट में किसी कंपनी को इस्टेब्लिश करने में टॉप क्वार्टाइल में यहाँ China है, इंडोनेशिया है, पोलैंड है और ये है भारत। इस मामले में यूनाइटेड स्टेट्स थर्ड क्वार्टाइल में है। इसके बाद रिस्क की बात करें तो रिस्क में भारत थर्ड क्वार्टाइल में आता है, क्योंकि आप जानते ही हैं यहाँ पॉलिटिकली और किसी कंपनी को इस्टेब्लिश करने के लिए जगह प्रदान करने में होने वाली रुकावट के वजह से इसका स्थान नीचे है। तो इन्हीं सब चीज़ों को देख के कुशमैन एंड वेकफील्ड रिपोर्ट जारी करते हैं, जिसमें भारत का तीसरा स्थान प्रदान किया गया है। आई होप आपको यहाँ पे काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.